आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप भी व्हाट्सएप पर किसी को मैसेज कर रहे हो, किसी को मैसेज भेज रहे हो, पर यहाँ पे आपको दिक्कत आ रही है कि आपके मैसेज पे ब्लू टिक नहीं आ रहा है, वहाँ पे मैसेज पढ़ लिया है पर तब भी नहीं आ रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप की सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो फ़ोन में अपने व्हाट्सएप चालू करिए। व्हाट्सएप चालू करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर मिलेंगे तीन डॉट, इस पर टच करें। यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग्स, इस पर टच करिए। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा अकाउंट, इस पर टच करें और यहाँ पे आपको मिल जाएगा सबसे ऊपर प्राइवेसी। प्राइवेसी पे आइए। इस पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसका नाम होगा रीड रिसिप्ट। ध्यान दीजिए, शायद आपका ये बंद होगा तो इसे चालू कर लीजिए। और इसके अलावा मैं बता दूं, यहाँ पे अगर आप इसे चालू करते हो तब भी आप मैसेज भेज रहे हो और पढ़ने के बाद ब्लू टिक नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब उसने भी ये ऑप्शन बंद कर रखा है जिसको आप मैसेज भेज रहे हो। किसी और नंबर पे ये काम करेगा, आप दूसरे नंबर पे भेज के देखिए कोई मैसेज, उस पे काम करेगा, पर उस नंबर पे काम नहीं करेगा क्योंकि उनने भी ये बंद कर रखा होगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।